आई सेक्षिन माँ, तो य अक्सिस जेचे इस सिमेट्रिकल छे, माटे आपने एकस बार जेचे इसू मर से, डायरेकली अवेलेबल खाई जेसे, अने वाई बार ने आपडे कैलकुलेट करवू पड़ से, तो हवे एकस बार आपने के विरिते मर से, जो जे बीग पोर्षन काय अपने के लिए, इस साथी बिग पार्ट छे, तो अन उबी केटलो आपन आपने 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 होचे, 40 cm, 40 x 2 is equal to 20 cm, तो x बार आपने डायरेकली अवेलेबल थही गए होचे. हवे आपने सु करवानुचे y बार ने calculate करवानुचे clear तो हवे y बार ने find करवानुचे माटे आपने सु find करूँपर से a1, y1, a2, y2, a3 अने y3 तो first आपने part number 1 जे top flange जे चे एने आपने सु नामाप्यूचे part number 1 जे वच्चे नो जे portion चे एने के वाई wave clear तो first आपने सु find करसू part number 1 नो a1 अने y1 तो part number 1 माटे नो a1 केटलो थसे b into d तो b केटलो जे 20 चे d केटलो जे 2 cm clear तो a1 थसे 20 into 2 is equal to 40 cm square clear a1 find थे गयो हवे आपने find करसू y1 y1 find करवो छे reference अक्सिस छे horizontal reference अक्सिस पेला लेवा नी छे horizontal reference अक्सिस थी part number 1 जे छे एक केटलो अप छे जो 4 cm अने 30 cm clear तो first आपने part number 3 अने part number 2 ए बंडे ने क्रॉस करिये तो आपने part number 1 सुधी पहुँची शकिये तो आपने जे नीचे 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 होरिजन्टल रेफरेंस अक्सिस चे छे त्यां थी केटलो अप जसू 4 प्लास 30 4 प्लास 30 प्लास सूसे आपनी पासे सुत्रा D by 2 तो D या पाट नमबर 1 नो केटलो आपे लोचे 2 cm clear तो 4 प्लास 30 प्लास 2 by 2 तो 34 प्लास 2 by 2 is equal to अपने आंसर मरसे 35 cm clear तो आपने part number 1 नो A1 फाइंड करियो अने Y1 फाइंड करियो हवे part number 2 के जे वेब छे एनों आपने A2 अने Y2 फाइंड करिये clear तो हवे part number 2 नो A2 सुत हसे तो के आपनी पासे B केटलो चे 2 cm छे अने D केटलो चे part number 2 नो 30 cm clear तो A2 महिं या मरसे आपनने 30 into 2 is equal to 60 cm square clear हवे आपने part number 2 नो Y2 फाइंड करिये अवे Y2 फाइंड करती वक्ते फस्ट आपने सुझुवारूं चे reference axis थी ए part सुधी आपने पहुचवानूं चे तो reference axis चे चे एना थी part number 2 सुधी पहुचवा माटे केटलो डिस्टन्स अब जाओ पर से 4 cm जेटलो डिस्टन्स अब जाओ पर से clear अने पच्छी आपने पासे सुत्रसूं चे D by 2 तो part number 2 नो D याँचे 30 cm clear तो Y2 is equal to 4 plus ओके student अवे तमने ख्याल आवे चे कि आपने 4 cm 4 या प्लस केम करियो कि नोगे part number 2 सुधी पहुचवा माटे आपडे reference अक्सिस्थी 4 cm जेटलो काई बाजू गया ची है upside गया ची है एटलो आपने part number 2 मले चे अने 25 उतर आपडे अपलाई करिये चे 30 by 2 एटलो कि D by 2 नो equation clear तो Y2 is equal to 4 plus 30 by 2 is equal to 19 cm clear part number 1 आने part number 2 A1 Y1 आने A2 Y2 फान करियो हवे आपडे part number T 3 एटले के जे bottom फ्लेंच चे एनो आपडे A3 आने Y3 फान करिये तो जारे A3 फान कर सू त्यारे सू आपडे पासी सूत्र चे B into D एरिया नो तो थर्ड पाड़ नो एरिया सू थासे B केटलो चे 40 cm चे अने D केटलो चे 4 cm चे clear तो सू थासे A3 40 into 4 clear 40 into 4 is equal to 160 cm square Y3 थासे 4 by 2 4 by 2 केम थासे चलो जो जो ये जी थर्ड पाड़ जे छे A जे horizontal जे अक्सिस चे reference अक्सिस एने थर्ड पाड़ जे छे ए टच थायलो चे माटे कोई पाड़ डिस्टन्स प्लस करवानी जरूर नथी एटले सिद्धू आपणी पासे सुत्तर जे चे D by 2 एज आपने एपलाई करवानू चे माटे पाड़ थड़ नो D केटलो चे 4 चे माटे D by 2 एटले के 4 by 2 clear तो Y3 is equal to 4 by 2 is equal to 2 cm clear तो student आपणे त्रणे त्रण पाड़ नो A1 Y1 A2 Y2 अने A3 Y3 फाइन करी जे वैल्यू जे छे एने आपने नीचे ना इक्वेशन माँ पूट अप करिये वैल्यू तो Y2 is equal to A1 Y1 plus A2 Y2 plus A3 Y3 upon A1 plus A2 plus A3 चलो इबद्धी वैल्यू ने आवे पूट अप करिये एक्वेशन माँ 40 into 35 plus 60 into 19 plus 160 into 2 upon 40 plus 60 plus 160 is equal to 2860 upon 260 is equal to आपने वाइबार नो आंसर मड़े छे 11 cm clear so X-bar औने Y-bar आपड़े बनने फाइंड करियो X-bar नी वैल्यू आपने मड़ी 20 cm औने Y-bar नी वैल्यू आपने मड़ी छे 11 cm clear student तो अहीं आपड़े T-section औने I-section ये बनने ना एक्जांपल जोया first आपने T-section माँ reference अक्सिस थी किवी रिते Y1 औने X1 फाइंड करो ए आपने जोयू अने पच्छी एना एक्जांपल जोया एल्ले के T-section औने I-section ना ए बनने शेक्षन माँ आपड़े reference अक्सिस थी जारे आपड़े Y1 फाइंड करिये छे त्यारे reference अक्सिस थी ए पारसो दी फस्ट पहुंच वानू छे अने पच्छी आपड़ी पासेनू जे सुत्र जे छे D by 2 एने एपलाई करवानू छे क्लियर तो T-section औने I-section ना एक्जांपल आपड़े जोया हवे next लेक्चर माँ आना थी वधारे C-section जे छे, एंगल सेक्षन छे, ए आपड़े एक्जांपल जोसू ओके, थैंक यू